नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। मैं सुमित शर्मा technoshyam चैनल में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाली है। आज की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं obs studio की प्रॉपर सेटिंग्स के बारे में और obs studio के अंदर जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आप लोग फेस करते हो उन सब के बारे में आज के वीडियो में हम बात करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने पीसी पर और देखते हैं obs studio के अंदर हमें क्या क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं।
तो हम आ चुके हैं अपने पीसी पर। जिन लोगों को नहीं पता है कि OBS studio क्या होता है उनके लिए शॉर्ट में बता देना चाहता हूं। OBS studio एक सॉफ्टवेयर है जो कि पूरी तरह से फ्री है। OBS का मतलब है ओपन ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर। अब इससे फ़ायदा ये होता है, अगर आप YouTube पर लाइव करना चाह रहे हो, आप Facebook पर लाइव करना चाह रहे हो, तो आप OBS studio की मदद से बहुत ही अट्रैक्टिव प्रोफेशनल तरीके की live streaming कर सकते हो। अगर आपका कोई गेमिंग चैनल है तो यहाँ से आप बहुत अच्छे तरीके से गेम को लाइव कर सकते हो, रिकॉर्ड कर सकते हो। और अगर आपका कोई ऑनलाइन एजुकेशन चैनल है तो उसके लिए भी ये काफ़ी यूजफुल होता है। OBS studio की मदद से आप यहाँ पर अपनी पीपीटी शो कर सकते हो, पीडीएफ शो कर सकते हो, व्हाइट बोर्ड पर पढ़ा सकते हो। तो बहुत सारे यहाँ पर हमें कस्टमाइज करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। इसके अलावा OBS studio से आप मल्टी streaming भी कर सकते हो। फेसबुक, youtube पर एक साथ लाइव करना चाहो वो भी आप कर सकते हो। यहाँ पर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो बहुत ही कमाल का सॉफ्टवेयर है। और अगर आप OBS studio को सीखना चाहते हो तो OBS studio की पूरी प्लेलिस्ट आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, वहां से जाकर आप OBS studio को सीख सकते हो। तो यहाँ पर मैं OBS studio के बारे में आपको जल्दी जल्दी बता देता हूँ, इसकी बेसिक सेटिंग्स क्या होती हैं और इसे आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, कैसे यूज कर सकते हो। सबसे पहले आपको O B S project dot com website पर जाना है। ये वेबसाइट पर हम आ चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो विंडोज़, मैक और लिनक्स तीनों पर ही ये काम करता है। जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो उसी के हिसाब से आपको OBS studio install कर लेना है। हमारा विंडोज़ है तो हम विंडोज़ पर क्लिक करेंगे और इसे इंस्टॉल कर लेंगे। तो जब आप OBS studio को अपने सिस्टम पर इंस्टॉल कर लोगे तो OBS studio को इस तरह से दिखाई देता है। यहाँ पर ब्लैक स्क्रीन आ रही है। यहाँ पर हमें बैकग्राउंड कैसे लगानी है, हमें अपना लोगो कैसे लगाना है, हम यहाँ पर अपना पीडीएफ कैसे शो कर सकते हैं, हम इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं, अपने गेम को रिकॉर्ड कैसे कर सकते हैं, हम यहाँ पर अपना सब्सक्राइबर बटन कैसे लगा सकते हैं, उन सब के बारे में मैंने वीडियो बना रखी है अपने चैनल पर, आप जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। OBS studio की पूरी प्लेलिस्ट आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं इन सब के बारे में बात नहीं करने जा रहा हूँ, यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ इसकी बेसिक सेटिंग्स क्या होती हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पर एक सेटिंग का बटन आ रहा है। सेटिंग के बटन पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग के बटन पर क्लिक करोगे इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको जाना होगा स्ट्रीम पर। स्ट्रीम के बटन पर आप यहाँ क्लिक कीजिए। जैसे ही हम स्ट्रीम के बटन पर क्लिक करते हैं यहाँ पर हमें ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। ऊपर आप देख रहे हो सर्विस का ऑप्शन आ रहा है, नीचे आ रहा है सर्वर का। सर्विस के आगे जो टिक मार्क है यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अगर आप ट्विच पर लाइव करना चाहते हो तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, youtube पर लाइव करना चाहते हो यहाँ से youtube सेलेक्ट कर सकते हो और फेसबुक पर लाइव करना चाहते हो तो आप यहाँ से फेसबुक सेलेक्ट कर सकते हो।
हमें youtube पर लाइव करना है तो यहाँ पर हम youtube पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ एक ऑप्शन आता है स्ट्रीम की का। स्ट्रीम की आप फेसबुक से भी ले सकते हो। अगर आप फेसबुक पर लाइव करना चाहते हो तो आपको फेसबुक की स्ट्रीम की यहाँ डालनी होगी, और अगर आप youtube पर live streaming करना चाहते हो तो youtube की जो स्ट्रीम की है वो हमें यहाँ पेस्ट करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं आउटपुट पर। आउटपुट पर क्लिक कीजिए। उसके बाद हमें यहाँ पर ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। ऊपर आप देख रहे हो आउटपुट मोड, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है एडवांस्ड। एडवांस मोड पर यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देख रहे हो फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है streaming का, यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है। जैसे आप देख रहे हो तो यहाँ पर आप देख रहे हो एनकोडर का ऑप्शन आ रहा है। इसके आगे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अगर आपके सिस्टम पर ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है तब आपको यहाँ दो ऑप्शन दिखाई देंगे। अगर आपके सिस्टम में ग्राफिक्स कार्ड नहीं है तब आपको नीचे वाला ऑप्शन दिखाई देगा 264, ये वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा। अगर आपके सिस्टम में ग्राफिक्स कार्ड नहीं है तब आपको नीचे वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है, और अगर ग्राफिक्स कार्ड है तो आपको यहाँ पर ग्राफिक्स कार्ड वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर ऊपर वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया है एनवीडिया। उसके बाद ऑप्शन है री स्केल आउटपुट, इसे ऐसे ही रहने देना है। उसके बाद आ रहा है रेट कंट्रोल, इसे हमें रखना है सीवीआर, सीवीआर पर रखेंगे इसे। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है बिटरेट का, मैंने यहाँ पर 9000 केबीपीएस बिटरेट सेट कर रखा है। बिटरेट डिपेंड करेगा आपके इंटरनेट की अपलोड स्पीड पर और आप कितने रेजोल्यूशन पर अपनी live streaming कर रहे हो उस पर डिपेंड करता है। फिलहाल मैंने यहाँ 9000 केबीपीएस कर रखा है क्योंकि मेरी इंटरनेट की अपलोडिंग स्पीड 300 एमबीपीएस है, बहुत ज़्यादा होती है, तो यहाँ पर मैंने 9000 केबीपीएस कर रखा है। उसके बाद जो ऑप्शन आ रहा है की फ्रेम का, यहाँ पर आपको इसे जीरो रखना है और प्रीसेट यहाँ पर हमने क्वालिटी पे रखा हुआ है। उसके अलावा प्रोफाइल है, ये हाई है, हाई प्रोफाइल पर रखना है। जीपीयू ज़ीरो रखना है और मैक्सिमम बी फ्रेम हमें टू रखना है। तो ये सेटिंग हमारी यहाँ की हो गई। उसके बाद रिकॉर्डिंग पर क्लिक करेंगे। अगर आपको रिकॉर्डिंग सेटिंग करनी है तो रिकॉर्डिंग के लिए हमारी ये ये सेटिंग रखनी होती है। जैसे मैंने रखा है टाइप स्टैंडर्ड। उसके बाद रिकॉर्डिंग पाथ, जहाँ पर भी आपको अपनी रिकॉर्डिंग सेव करनी है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर रखा है। उसके बाद रिकॉर्डिंग फॉर्मेट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर आपको एम पी फोर फॉर्मेट रखना है। ऑडियो ट्रैक सेलेक्ट करना है, ऑडियो ट्रैक वन हमें यहाँ सेलेक्ट करना है क्योंकि मैं एक ही ट्रैक रिकॉर्ड करना चाहता हूं। उसके बाद एनकोडर में हमें सेलेक्ट कर लेना है अपना ग्राफिक कार्ड। अगर ग्राफिक्स कार्ड नहीं है तब आपको 264 वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। साथ ही साथ री स्केल आउटपुट का ऑप्शन आ रहा है, इसे मैंने ऐसे ही छोड़ दिया, यहाँ हमें कुछ भी नहीं करना। अब आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पर आप देख सकते हो रेट कंट्रोल, रेट कंट्रोल हमें सीवीआर रखना है। बिट रेट यहाँ पर मैंने 5500 कर रखा है। बिट रेट जैसे कि मैंने आपको बताया, बिट रेट आपके इंटरनेट की अपलोडिंग स्पीड, आपके पीसी के कॉन्फ़िगरेशन और आप किस रेजोल्यूशन में live streaming कर रहे हो उस पर डिपेंड करता है। इसके बारे में आगे बात करेंगे। की फ्रेम यहाँ जीरो रखा है, प्रीसेट क्वालिटी रखा है, प्रोफाइल हाई रखना है, जीपीयू जीरो रखना है और मैक्सिमम बी फ्रेम्स टू पर रखना है। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है ऑडियो का। ऑडियो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, तो ऑडियो के लिए आपको क्या क्या सेटिंग्स करनी है वो देख लीजिए। यहाँ पर हमारा ट्रैक वन है, इसका हमें ऑडियो बिटरेट रखना है वन मैंने यहाँ पर 160 पर इसे सेट कर रखा है। अब आपको जाना है यहाँ पर ऑडियो वाले ऑप्शन पर। ऑडियो पर यहाँ क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हो सैंपल रेट। सैंपल रेट हमें रखना है 48 किलोहर्ट्ज और चैनल्स रखना है हमें स्टीरियो। इसे हमें स्टीरियो पर सिलेक्ट करके रखना है और नीचे यहाँ पर आपको और कोई सेटिंग नहीं करनी है। अब आ जाते हैं मीटर्स पर। तो मीटर्स में यहाँ पर आपको फास्ट रखना है और ये पीक मीटर टाइप रखना है, सिंपल पीक, ओके। और एडवांस्ड का यहाँ ऑप्शन आ रहा है, इसको डिफ़ॉल्ट रखना है और डिसेबल विंडोज़ ऑडियो डकिंग इसे आपको टिक करके रखना है, यानी इसे डिसेबल रखना है। अब बात आती है वीडियो की। उसके बाद वीडियो पर क्लिक कर दीजिए। वीडियो पर जब आप आओगे तो यहाँ पर आपको बेस कैनवस रिजोल्यूशन दिखाई दे रहा है। बेस कैनवस का मतलब ये है जो आपका OBS studio का जो डिस्प्ले है, प्रीव्यू विंडो है, उसका साइज आपको क्या रखना है। अगर आप 1920 बाई 1080p पर live streaming करना चाहते हो तो आपका जो आउटपुट है इसे भी आपको 920 बाई 1080p पर रखना है। तो मैं यहाँ पर 1080p पर लाइव करता हूँ तो मैंने यहाँ पर इसे 1080p पर सेट कर रखा है। आप अपने हिसाब से इसे सेट कर सकते हो। सारे ऑप्शंस आपको यहाँ देखने को मिल जाते हैं। तो मैं फिलहाल इसे 1080p पर ही रहने देता हूँ। उसके बाद यहाँ एक ऑप्शन आ रहा है down scale filter. Down scale filter हमें रखना है ये वाला बाई क्यूबिक। बाई क्यूबिक वाला ऑप्शन ही हमें सेलेक्ट करके रखना है। तो इसे मैंने यहाँ सेलेक्ट कर रखा है बाई क्यूबिक 16 सैंपल्स, ये आपको रखना है। और यहाँ से आप FPS value set कर सकते हो कि आप 30 FPS पर लाइव करना चाहते हो या 60 FPS पर लाइव करना चाहते हो। तो मैंने यहाँ 60 FPS कर रखा है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये है इसकी बेसिक सेटिंग्स। उसके बाद आपको अप्लाई पर क्लिक कर देना है, ओके पर क्लिक कर देना है। आपके OBS studio की ऑडियो, वीडियो, बिटरेट सारी कुछ सेट हो चुकी हैं। तो यहाँ पर ये सेटिंग करने के बाद अब आपको youtube या फेसबुक जहाँ पर भी आपको live streaming करनी है वहाँ से आपको स्ट्रीम की ले लेनी है और स्ट्रीम की को OBS में पेस्ट करना है और स्टार्ट streaming या फिर स्टार्ट रिकॉर्डिंग पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से live streaming स्टार्ट हो जाएगी। तो OBS में नॉर्मली ये सेटिंग्स हमें करनी होती हैं। अगर आपके सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन बढ़िया है, आपके इंटरनेट की अपलोडिंग स्पीड भी बढ़िया है, तब आप ये वाली सेटिंग कर सकते हो। इन सेटिंग से आप 1080p पर 60 FPS पर बहुत अच्छी क्वालिटी की live streaming कर सकते हो। कोई भी आपको लैग देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आपकी ऑडियो क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी भी बहुत ही दमदार हो जाएगी।
तो OBS studio के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है, जब हम YouTube पर लाइव कर रहे होते हैं तो वहाँ पर एक एरर मैसेज आ जाता है कि YouTube not receive. तो इस तरह का जो एरर मैसेज आ जाता है, इससे हमें कैसे निपटना है, इसे हम कैसे दूर कर सकते हैं, सबसे पहले उसके बारे में जान लेते हैं।
अगर इस तरह का मैसेज आपकी live streaming में आ रहा है तो उसके लिए आपको जाना है OBS studio पर।
OBS studio पर जाने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग्स के बटन पर क्लिक करना है। सेटिंग्स के बटन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ आउटपुट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप आउटपुट पर क्लिक करोगे यहाँ पर एक बिटरेट का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन उससे पहले आपको एक काम और करना है, आपको अपने इंटरनेट की स्पीड को चेक करना है। तो अपनी अपलोडिंग स्पीड देख लेनी है, आपके इंटरनेट की अपलोडिंग स्पीड क्या है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चार्ट दे देता हूँ, आप ये चार्ट देख सकते हो। इसमें सारी डिटेल मैंने बना रखी है कि अगर आपके इंटरनेट की अपलोडिंग स्पीड इतनी है तब आपको बिटरेट कितना रखना होगा, तो आप इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट कर सकते हो। तो आपको इस बिटरेट को कम करके देखना पड़ेगा। 2500 हमने यहाँ पर करके देख लिया, उसके बाद अप्लाई कर दीजिए, ओके कर दीजिए और फिर से चेक करके देखिए कि वो एरर मैसेज अब फिर से आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो जहाँ तक पूरी पॉसिबिलिटी है वो एरर मैसेज ख़त्म हो जाएगा। वो प्रॉब्लम बिटरेट की वजह से आती है, क्योंकि बिटरेट हमने हाई सेट कर रखा होता है और हमारी जो अपलोडिंग स्पीड है वो कम होती है। तो यहाँ पर बिटरेट आप कम करके देख सकते हो। यहाँ पर अगर आप बिटरेट को प्रॉपर तरीके से एडजस्ट कर दोगे तो ये एरर मैसेज नहीं आएगा। और अगर फिर भी ये एरर मैसेज आ रहा है तो आपको एक काम और करना होगा, आपको जाना होगा वीडियो पर। वीडियो पर जाने के बाद यहाँ ऑप्शन आ रहा है आउटपुट स्केल्ड रिजोल्यूशन, इसे आपको 720p पर कर देना है और बिट रेट को आपको 30 FPS पर कर देना है और उसके बाद एक बार चेक करके देख लेना है। तो ये प्रॉब्लम आपकी 100% सॉल्व हो जाएगी।
और OBS studio के अंदर बहुत सारे यूजर को ये भी प्रॉब्लम आती है कि उनका जो पीसी है वो लो एंड पीसी है, यानी उनके पीसी का कॉन्फ़िगरेशन बहुत ज़्यादा बढ़िया नहीं है, तो वहाँ पर काफ़ी लैग की प्रॉब्लम आती है, उनकी जो live streaming है वो रुक रुक के चलती है। तो आइए इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी देख लेते हैं।
तो अब मैं आपको बताता हूं कि लो एंड पीसी में आपको क्या सेटिंग करनी होगी जिससे आपकी live streaming स्मूथ चले। और यहाँ पर लो एंड पीसी का मतलब आप ये बिल्कुल भी मत समझ लेना कि दादा परदादे के ज़माने का अगर कोई खटारा पीसी अगर पड़ा हुआ है आपके पास और आप सोच रहे हो उस पर आप OBS studio चला पाओगे या लाइव स्ट्रीम कर पाओगे, तो भाई उन खटारा पीसी पर जो बहुत ही पुराने पीसी हैं उन पर आप OBS studio use नहीं कर पाओगे, live streaming नहीं कर पाओगे। तो मैं यहाँ पुराने ज़माने के पीसीज की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ बात कर रहा हूँ लो एंड पीसी की। अगर आपका पीसी लो एंड पीसी है, अगर आपके इंटरनेट की स्पीड काफ़ी कम है, तब आपको क्या सेटिंग करनी है वो आप देख लीजिए। यहाँ पर हमें सेटिंग्स पर क्लिक करना है। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद अब लो एंड पीसी के लिए आपको क्या सेटिंग करनी है, आउटपुट पर जाएंगे, आउटपुट पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर एडवांस पर क्लिक कीजिए। एडवांस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको streaming पर क्लिक करना है। streaming के बाद यहाँ पर एनकोडर का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपका लो एंड पीसी है, उसमें ग्राफिक्स कार्ड नहीं है, तब आपको यहाँ पर 264 वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। 264।
उसके बाद रीस्केल आउटपुट पर हमें कुछ भी नहीं करना, रेट कंट्रोल सीवीआर ही रहने देना है और आपको बिट रेट 2500 kbps रखना है। अगर आपका बिट रेट का फिर भी दिक्कत हो रहा है तो आप यहाँ पर इसे 1500 भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप 2500 kbps bit rate यहाँ पर आपको रखना है। की फ्रेम इंटरवल जीरो रखना है और सीपीयू यूजेज आपको वेरी फास्ट यहाँ पर हो रखा है तो इसको हमें वेरी फास्ट ही रखना है। यहाँ पर जो सीपीयू यूजेज है ये वेरी फास्ट रखना है, प्रोफाइल नन रखना है, ट्यून भी नन रखना है और आपको यहाँ और कोई सेटिंग्स वगैरह यहाँ पर नहीं करनी है। और इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है रिकॉर्डिंग का। रिकॉर्डिंग का जो ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर हमें यही सेम सेटिंग रहने देनी है। जैसे आप देख रहे हो एनकोडर, तो एनकोडर की जगह पर हमें ये 264 वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है, बाकी सब कुछ सीवीआर वगैरह सब ऐसे ही रहने देना है। सीपीयू यूजेज हमें वेरी फास्ट रखना है। लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि जब आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो उस समय आप live streaming मत करो, और जब आप live streaming कर रहे हो तो उस समय रिकॉर्डिंग मत करो। दोनों चीज़ें एक साथ मत करो अगर आपका लो एंड पीसी है। एक बार में एक ही काम करो, क्योंकि इससे आपके सीपीयू पर कम से कम लोड पड़ेगा। तो यहाँ पर अब आपको आना है वीडियो पर। अब वीडियो पर आने के बाद यहाँ से आपको twelve eighty by seven twenty P पर इसे सिलेक्ट कर लेना है और आउटपुट रेजोल्यूशन भी आपको सेम कर देना है 720p। 720p करने के बाद डाउनलोड फिल्टर आपको यही रखना है और उसके बाद जो यहाँ पर FPS है, FPS हमें कर देना है 30 FPS, okay. और ये सेटिंग करने के बाद भी अभी भी आपकी live streaming प्रॉपर नहीं चल रही है, तब आप यहाँ से आउटपुट रेजोल्यूशन को और भी कम कर सकते हो। यहाँ से जो ऑप्शन आ रहे हैं इन्हें आप सिलेक्ट कर सकते हो, इन्हें और भी कम करके आप देख सकते हो, उससे आपकी live streaming चलने लगेगी। तो ये हमारी सारी सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ अप्लाई पर क्लिक कर देना है और ओके पर क्लिक कर देना है। इसके अलावा आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जब आप OBS studio में किसी गेम को रिकॉर्ड कर रहे हो या उस गेम को लाइव कर रहे हो तो उस गेम की सेटिंग भी आपको लो रखनी है, बहुत हाई नहीं रखनी है। उसका रेजोल्यूशन भी आपको कम रखना है, उसकी सेटिंग भी आपको लो रखनी है, जिससे आपके सीपीयू पर कम से कम लोड पड़ेगा और आपकी live streaming स्मूथ हो जाएगी। इसके अलावा आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, यहाँ पर आप बहुत सारे सोर्सेज वगैरह ऐड करते हो, जैसे बैकग्राउंड हो गई या फिर टेम्पलेट वगैरह हो गए, लेआउट वगैरह हो गए, ओवरले हो गए, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हम यहाँ पर ऐड करते हैं। तो आपको कोशिश ये करनी है, यहाँ पर आपको कम से कम सोर्सेज ऐड करने हैं, जिनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है वही आपको यहाँ पर लेआउट वगैरह वही आपको यहाँ ऐड करने हैं, वही बैकग्राउंड वगैरह वही ऐड करनी है। आपको कोशिश करनी है आपके सीपीयू पर कम से कम लोड पड़े। और जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया था, एक बार आप फिर से देख लीजिए, जो मैंने यहाँ पर चार्ट बनाया हुआ है इसके हिसाब से आप इसकी सेटिंग कर सकते हो, कितना FPS आपको रखना है, कितना आपको बिट रेट रखना है, जितनी भी आपकी अपलोडिंग स्पीड है उसके अकॉर्डिंग आप इस चार्ट को देखकर सेटिंग कर सकते हो।
OBS studio के अंदर बहुत सारे यूजर्स को ऑडियो सेटिंग की प्रॉब्लम भी आ रही है। कभी-कभी उन्हें लगता है कि उनके माइक का जो वॉल्यूम है वो काफ़ी कम है साथ ही साथ उसमें बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रही है। इसके अलावा कभी-कभी वहाँ पर मैसेज भी आ जाता है, एरर मैसेज आ जाता है कि ऑडियो बिटरेट प्रॉपरली सेट नहीं हुआ है। तो आइए इस समस्या को भी सुलझा लेते हैं और देखते हैं इसमें हमें क्या-क्या प्रॉपर सेटिंग करनी होगी।
एक मैसेज आ रहा है कि ऑडियो बिटरेट प्रॉपर तरीके से रिसीव नहीं हो रहा है, तो उसके लिए बेसिकली क्या दिक्कत होती है, यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक कीजिए। सेटिंग्स पर जब आप क्लिक करोगे, यहाँ पर आउटपुट पर क्लिक करोगे, उसके बाद ऑडियो पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑडियो बिटरेट। यहाँ से आप ऑडियो बिटरेट सेट कर सकते हो। कभी कभी होता क्या है, जैसे ऑडियो बिटरेट हमने कम पर सेट कर रखा है, मान लीजिए 96 पर हमने ऑडियो बिटरेट सेट कर रखा है, तब इस तरह का मैसेज आता है, एरर मैसेज आता है कि ऑडियो बिटरेट प्रॉपर तरीके से youtube पर रिसीव नहीं हो रहा है। तो आपको यहाँ पर इसे बढ़ाकर देख लेना है। नॉर्मली ये 160 पर सही से काम करता है, आप इसे चेंज करके देख सकते हो। मान लीजिए आपका 64 आपने कर रखा है तो आप इसे 128 करके देख सकते हो। मैंने यहाँ 160 कर रखा है, आप भी 160 रखोगे तो उससे आपका जो ऑडियो बिटरेट वाली प्रॉब्लम है वो भी आपकी सॉल्व हो जाएगी। इसके अलावा हमारे बहुत सारे व्यूअर्स हैं जिन्होंने कमेंट किया है कि जब वो माइक यूज़ कर रहे होते हैं, माइक को ऐड करते हैं obs में, तो माइक का वॉल्यूम काफ़ी कम सुनाई देता है, तो माइक की जो आवाज़ है उसमें बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस आ रही है। तो उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, obs studio में ऑडियो को हम कैसे क्लियर कर सकते हैं, नॉइज़ को कैसे हटा सकते हैं, तो वो भी आप देख लीजिए। आपको obs studio पर जाना है, यहाँ पर ऑडियो मिक्सर का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मैंने अपना माइक ऐड कर रखा है। जहाँ पर भी आपने अपना माइक ऐड कर रखा होगा तो आपका माइक यहाँ पर शो होने लगेगा। इसके आगे आपको एक गियर का बटन दिखाई दे रहा है, सेटिंग का बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फिल्टर्स का। आपको यहाँ फिल्टर्स पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फिल्टर्स पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको दिखाई देगा Audio Filters, ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ अभी हमने कोई भी फिल्टर नहीं लगा रखा है। अब आपको यहाँ से फिल्टर ऐड करना है, प्लस के बटन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है गेन का, गेन फिल्टर है ये, तो इसे आपको यहाँ गेन वाला जो फिल्टर है इसे ओके कर देना है। तो यहाँ पर गेन फिल्टर हमने ऐड कर लिया है। यहाँ से आपको एक फिल्टर और ऐड कर लेना है जो कि है नॉइज़ सप्रेशन। तो नॉइज़ सप्रेशन वाला फिल्टर हमने यहाँ ऐड कर लिया। उसके बाद एक फिल्टर आपको और ऐड करना है, वो है नॉइज़ गेट। नॉइज़ गेट वाला फिल्टर भी आपको यहाँ ऐड कर लेना है। तो गेन फिल्टर का फ़ायदा ये है, अगर आपके माइक का वॉल्यूम कम है, आप उसे बढ़ाना चाहते हो तो आप गेन फिल्टर से यहाँ से बढ़ा सकते हो। और आपको चेक करके देखना होगा जिस लेवल पर आपको लगता है कि हाँ अब हमारे माइक की आवाज़ ठीक है, तो वहीं पर आपको इसे सेट कर देना है। तो गेन के बाद अब हम बात करते हैं नॉइज़ सप्रेशन की। नॉइज़ सप्रेशन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ आप देख रहे हो मेथड, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक है स्पीक्स और एक है आर एंड नॉइज़। अगर आपका पीसी लो एंड पीसी है तब आपको स्पीक्स वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, और अगर आपका पीसी का कॉन्फ़िगरेशन बढ़िया है तो आप इसे आर एंड नॉइज़ सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने यहाँ पर मान लीजिए आर एंड नॉइज़ सेलेक्ट कर लिया है, तो यहाँ पर नॉइज़ सप्रेशन फिल्टर को यूज करने से आपकी जो नॉइज़ की प्रॉब्लम है वो लगभग 90% तक मुझे पूरी उम्मीद है इससे आपकी ऑडियो की जो नॉइज़ है वो ठीक हो जाएगी। लेकिन फिर भी अगर आपको दिक्कत लग रही है तो यहाँ पर आप नॉइज़ गेट का यूज़ भी कर सकते हो। ये है नॉइज़ गेट, नॉइज़ गेट को क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है जैसे close threshold, open threshold, attack time, hold time, release time, ये आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। तो बेसिकली क्लोज थ्रेशोल्ड क्या होता है, मान लीजिए जैसे मैं अभी माइक पर बोल रहा हूँ और मैं बिल्कुल चुप हो जाता हूँ, ठीक है, तो आपको ये चेक करना है, जैसे आपको बोलना बंद कर देना है और उसके बाद आपको देखना है कि यहाँ पर कोई नॉइज़ तो नहीं आ रहा है। अगर फिर भी जैसे जूं या सर सर इस तरह की कोई भी डिस्टर्बेंस या किसी के बोलने की आवाज़ या कमरे में मान लीजिए आसपास लोग बैठे हुए हैं, वो लोग बोल रहे हैं, उनकी आवाज़ें आपका माइक कैच कर रहा होता है ना, तो आपको कुछ देर के लिए चुप हो जाना है, साइलेंट होना है और उसके बाद आपको चेक करना है कि आपका माइक कौन सी आवाज़ें सिलेक्ट कर रहा है, कौन सी आवाज़ें कैच कर रहा है। तो वो आवाज़ें जो कैच हो रही हैं उन्हें आपको यहाँ से एडजस्ट करना है। यहाँ पर आपको इसे कम करते जाना है और आपको इसे इतना कम कर देना है तो जो आसपास की आवाज़ें इसमें आनी बिल्कुल बंद हो जाएं, वहाँ पर आपको इसे सेट कर देना है। और सेट करते समय आपको बिल्कुल कुछ भी नहीं बोलना है, आपको बिल्कुल चुप रहना है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर सेट कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर आ रहा है ओपन थ्रेशोल्ड। उसके बाद आपको जब आप बोलोगे, जिस समय आप बोल रहे हो तब उस समय कोई आपको डिस्टर्बेंस वगैरह तो इसमें नहीं सुनाई दे रही है, नॉइज़ वगैरह कोई सुनाई नहीं दे रही है, तो वो आपको यहाँ पर इसे भी यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। और इसको जैसे अटैक टाइम है, होल्ड टाइम है, रिलीज टाइम है, इन्हें सेट करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, आप इन्हें ऐसे भी छोड़ सकते हो।
तो दोस्तों इस तरह से अगर आप सेटिंग्स कर लेते हो तो आपको कभी भी OBS studio से live streaming करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
If I open up my eyes.